Exercise 2.5 question number first. देखिए इसमें लिखा हुआ आपको सॉल्व करना है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में, इसमें चेक वगैरह नहीं करना है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूंगा कि चेक करना क्या होता है। आप इससे पहले एक्सरसाइज में कर चुके हो वो चीज़ें, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ, बस आपको कि सॉल्व कीजिए एंड एक्स का वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिए। जो वेरिएबल दे रखा है आपको लीनियर इक्वेशन में, उसमें आपको उसका वेरिएबल का वैल्यू फाइंड करना है बस। तो इनको कैसे सॉल्व करते हैं, इसमें देखिए दोनों तरफ आपको एक्स दिखा रहा, दिख रहा है, तो जो एक्स वाली टर्म्स हैं उनको एक तरफ ले लीजिए, या ट्रांसपोज करना भी बोल सकते हैं। तो x by two already left hand side में है, लेफ्ट हैंड साइड मीन्स जो इक्वल टू का, जो इक्वल टू का साइन है उसके लेफ्ट में है, that is L H S, और जो राइट में है that is R H S. Okay, तो जब हम एक्स बाई थ्री को भी लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे, एक्स बाई थ्री को, तो इसका साइन चेंज हो जाएगा। सिमिलरली जब आप ट्रांसपोज करते तो इनका साइन चेंज हो जाता है। तो वन बाई फाइव को माइनस था, दूसरी तरफ लेके गए तो साइन कैसा हो गया, प्लस हो गया। तो ये इक्वल टू का हो गया आपका, इक्वल टू के लेफ्ट में left hand side, equal to के राइट में राइट हैंड साइड। आप ट्रांसपोज कर रहे हो वैल्यूज़ को, एक्स बाई थ्री को लेफ्ट हैंड साइड में लेके आए, कोई भी साइन नहीं था, प्लस आप मान सकते हो, तो ये कितना हो गया, माइनस में हो गया। सिमिलरली आप वन बाई फाइव को दूसरी तरफ लेके जा रहे हो तो देखो माइनस वन बाई फाइव है, तो ये किसका हो गया, प्लस का हो गया। तो हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि माइनस प्लस की वैल्यू, अगर आप माइनस प्लस में मिस्टेक करोगे तो आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा। तो अब देखिए इतना हो गया। सबसे पहला वर्क क्या है, पहला स्टेप क्या होता है हमारे पास, वेरिएबल्स एक तरफ बाकी दूसरा तरफ। अब जो जिस तरफ वेरिएबल्स हैं लेफ्ट हैंड साइड उसको आप सॉल्व कर लीजिए अलग, एंड राइट हैंड साइड को अलग सॉल्व कर लीजिए। तो x by two and x by three, तो इन दोनों का टू एंड थ्री जो डिनोमिनेटर है इसका आपको फाइंड करना है एलसीएम। तो टू एंड थ्री का एलसीएम क्या होगा, ये इजी है, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, सिक्स होता है। अगर किसी को फाइंड आउट नहीं करना आता डायरेक्ट तो आप रफ में करके सॉल्व कर सकते हो। तो कितना हुआ सिक्स। अब देखिए टू कितने टाइम सिक्स होता है, थ्री टाइम्स। टू कितने टाइम्स होता है सिक्स, थ्री टाइम्स। तो उस थ्री की मल्टीप्लाई करते हैं हम न्यूमरेटर के साथ, उसकी मल्टीप्लाई करते हैं हम न्यूमरेटर के साथ, तो कितना हो गया थ्री एक्स। एक बार और देख लेते हैं, थ्री कितने टाइम सिक्स है, टू टाइम्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो उस टू की अगेन हम न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा टू एक्स। तो ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड में कितना हो गया three x minus two x divide by six. उसके बाद हम सेम राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे। राइट हैंड साइड में देखिए डिनोमिनेटर में फोर एंड फाइव है, एंड फोर एंड फाइव का एलसीएम फोर फाइव से ट्वेंटी, सीधा अगर को प्राइम नंबर्स हैं तो उनका मल्टीप्लाई कर लो, एलसीएम हो जाता है। अब देखिए फोर कितने टाइम्स ट्वेंटी, फोर फाइव से ट्वेंटी सभी को आता है, उस फाइव का न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए, न्यूमरेटर है वन, तो ये हो जाएगा फाइव।
अगेन फाइव कितने टाइम्स ट्वेंटी, फाइव फोर से ट्वेंटी, तो उस फोर का मल्टीप्लाई अगेन वन के साथ न्यूमरेटर के साथ करेंगे तो वन, तो इसको रिमूव कर दें जो हमने अभी करके दिखाया है। तो ये हो गया आपका। अब इसमें जस्ट सिंपल कैलकुलेशन करना है, तो three x minus two x, it will be one x लिख दीजिए, वन लिखते नहीं तो आप डायरेक्ट एक्स लिख सकते हो, ठीक है। देखो three x minus two x कर रहे हैं तो वेरिएबल सेम रहता है and three minus two one आएगा तो वन एक्स, तो एक्स के साथ वन लिखने के, वेरिएबल के साथ वन लिखने की आगे ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए इसको हम केवल वन लिख देंगे। तो अदरवाइज आप वन भी लिख सकते हो, कोई रॉन्ग नहीं करेगा आपका। Five plus four nine and nine upon twenty हो गया। अब इस टाइप के क्वेश्चंस तो आपको सॉल्व करने आते हैं, इजीली सॉल्व कर सकते हो आप इतना तो। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें, क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे कितना होगा, सिक्स का मल्टीप्लाई नाइन के साथ, ठीक है, एंड ट्वेंटी का मल्टीप्लाई करोगे एक्स के साथ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर हमारा एक्स एंड उसमें हो जाएगा वैल्यू। तो इंस्टेड ऑफ इतना क्रॉस मल्टीप्लाई करने की जगह आपको क्या करना है, अगेन देखिए सिक्स इधर डिवाइड में है तो दूसरी तरफ जाएगा तो मल्टीप्लाई, नीचे की तरफ है डिनोमिनेटर मतलब डिवाइड, तो दूसरी तरफ जाएगा तो मल्टीप्लाई। तो ये हो गया x is equal to nine upon twenty into six, cancel out कर लो, टू थ्री जा सिक्स टेन टाइम्स, तो x की वैल्यू कितनी होगी, नाइन थ्री जा twenty seven upon ten, twenty seven upon ten. आप इतना भी रहने दे सकते हो, अदरवाइज आपको मिक्स्ड में कन्वर्ट करना आता है सभी को तो मिक्स्ड में कन्वर्ट कर लीजिए, जिनको नहीं आता है वो चेक कर लीजिए। इधर देखिए ट्वेंटी सेवन न्यूमरेटर, जब न्यूमरेटर बड़ा हो डिनोमिनेटर छोटा हो तो हम उसको मिक्स्ड में कन्वर्ट करते हैं। तो टेन टू ज़ा ट्वेंटी, रिमाइंडर is seven, तो कितना हो गया टू सेवन अपॉन टेन, कितना हो गया टू सेवन अपॉन टेन। तो हमारे पास यही आंसर था। ओके ठीक है, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसी वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू। तो जब हम क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन नंबर टू पहले लिख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपको क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ है सॉल्व ही करना है सभी में, इसमें एन वेरिएबल एन है, एन अपॉन टू माइनस, आप अपनी टेक्स्ट बुक में देख सकते हो एनसीईआरटी में, three n upon four plus five n upon six is equals to twenty one. आप देखिए थ्री टर्म्स दे रखी है एन की, बाकी एन एक ही तरफ दे रखा है, हमें वेरिएबल एक ही तरफ दे रखा है, तो आपको कोई भी इंटरचेंज चेंज करने की कोई भी जरूरत नहीं, जस्ट सिंपल सॉल्व करना है। लेकिन इसमें थोड़ा सा अगर आपको एलसीएम फाइंड करने में प्रॉब्लम आती है तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि इस बार थ्री टर्म्स का एलसीएम फाइंड करना पड़ेगा। किसका, टू फोर एंड सिक्स। कर लें जल्दी से, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। आगे तो आप सिंपल कर ही सकते हो, है ना। और ये कितना हो जाएगा थ्री, वैसे तो लास्ट में जब सिंपल बचते तो उनको करने की भी जरूरत नहीं, तो कितना हो गया टू टू ज़ा फोर एंड थ्री ट्वेल्व। आप इसको खुद से धीरे से करोगे अच्छे से, ठीक है, कि इसका ट्वेल्व ही आता है कि कुछ और आता है एलसीएम। तो ये हो गया एलसीएम ट्वेल्व। अब कैलकुलेशन देखो इसकी, टू कितने टाइम्स ट्वेल्व, टू की टेबल में सिक्स कितने टाइम्स आता है? टू की टेबल में ट्वेल्व सिक्स टाइम्स आता है, तो उस सिक्स का न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई तो हो गया सिक्स एन। नेक्स्ट ये है फोर, फोर की टेबल में ट्वेल्व कितने टाइम्स आता है? फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, उस थ्री का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर के साथ तो कितना हो गया? माइनस का साइन है तो थ्री थ्री ज़ा नाइन एन। ये हटा दें पहले, नहीं तो फिर पता नहीं क्या क्या लिखा होगा साथ में। आप देखिए सिक्स की टेबल में ट्वेल्व कितने टाइम्स आता है? टू टाइम्स, तो उस टू की मल्टीप्लाई न्यूमरेटर के साथ तो कितना हो गया? टू फाइव ज़ा टेन, टेन एन। एंड वेरिएबल सेम रहता है, वेरिएबल पे फर्क नहीं पड़ेगा, क्यों? क्योंकि न्यूमेरिकल वैल्यूज की मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग, is equals to twenty one. अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप न्यूमरेटर न्यूमरेटर को सॉल्व कर लेते हैं। इसका सिक्स एन है माइनस नाइन एन है प्लस टेन एन है। आप ये बोलना चाहो तो ये भी बोल सकते हो, तो एन तो रहेगा सेम। आपको अब क्या करना है, टेन प्लस का सिक्स प्लस का नाइन माइनस का, तो ten and six sixteen and sixteen में से नाइन माइनस करोगे तो कितना आएगा? सेवन। इजी है ना? अगर देखिए बस आपको क्या करना है, न्यूमेरिकल वैल्यूज को, बाकी सेम एन रहेगा सेम न्यूमेरिकल वैल्यूज, और इसको तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। किस चीज़ को अगेन एक बार और करके देख लें। इसमें देखो six minus nine plus ten, ये तो आप इजीली कर सकते हो सभी। तो पहले प्लस प्लस वाला कर लें, सिक्सटीन एंड माइनस में नाइन करोगे तो कितना आ जाएगा? सेवन। तो कितना हो गया आपके पास? सेवन एन। या फिर आप इसमें से कॉमन निकाल के भी कर सकते थे कि तीनों में से एन कॉमन निकाल लिया, अदरवाइज रहने देते हैं। तो कितना आया अभी हमने सॉल्व कर ही लिया, तो जब सेवन एन इक्वल्स अपॉन में twelve equals to twenty one. दूसरी तरफ ले जाइए, केवल एन रखना है यहाँ पे आपको, तो दूसरी तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा? ट्वेंटी वन, ट्वेल्व डिवाइड में है तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में, सेवन मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में हो जाएगा। कैलकुलेशन कर लो कितना आ गया, सेवन वन ज़ा एंड सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एन कितना बचा? Three into twelve, that means twelve three ज़ा थर्टी सिक्स, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई? थर्टी सिक्स। तो इस वीडियो में दो क्वेश्चंस, ठीक है, आप इन दोनों का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये आपके दोनों क्वेश्चंस। कौन सी exercise? 2.5 question number first and second. Okay, इसमें अगर आपको चेक करना होता है तो क्या होता है, तो जो एन का वैल्यू आया, जैसे एन का वैल्यू आया है आपके पास, तो इस वैल्यू को आप एल एच एस और आर एच एस में पुट करके देखो। देखो आर एच एस में तो नंबर है तो पुट करने की जरूरत नहीं, एल एच एस में पुट करो तो अगर वो भी 21 बन जाता है तो आपका आंसर ठीक है। आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, क्योंकि एक्सरसाइज में लिखा नहीं हुआ है इनमें, तो आपको चेक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। Okay, thank you.